जीवन में कुछ कर दिखाना है आकाश की वो सीमा चुनी है जिसे चुने के विशे में आप कभी सोच भी नहीं सकते तो अपने अभीतर ये तीन गुंड अर्ज़त कर लीज़े पहला अपने लक्ष को पाने की चाह लगन ये आपसे वो करवा सकता है जो आप कभी नहीं कर सकते दूसरा साहस संकट उठाने की क्षमता ये आपसे वो करवा सकता है जो आप करना चाहते हैं और तीसरा है अनुभव अनुभव आपको ये बताएगा कि आपको करना क्या चाहिए तो जिसने चाह, साहस और अनुभव इन तीन गुरों की तिकड़ी पाली उनके लिए इस संसार में ऐसा कुछ भी नहीं जो वो ना पा सके वो सदा प्रसंदता से कहिए ताधेर अस जीवन में मनुष्य केवल तीन चीजों के पीछे भागता है चाह, अर्थात सहारा, संबर, काह, अर्थात सुंदर, सुबल, शरी, और तीस, मार, अर्थात अईश्वर, अब अच्रम्बित करने वाली बात ये है कि समय आने पर यही तीन वस्तुएं हैं जो सबसे पहले आपका त्याग करती है अंधकार में चाया आपको त्याग देती है, बुड़ा पे में काया आपको त्याग देती है और अंत में ये माया भी आपको त्याग ही देती कि कुछ काम नहीं आता जिसके पीछे आप जीवन भर दोड़े जा रहे थे कि कुछ काम आता है वो है आपका प्रेम पूर्ण व्यवार जो आपने संसार को देगा यह प्रेम ही है जो अंदकार में दिया बनकर आपको प्रकाश देगा यह प्रेम ही है जो बुड़ापे में हाथ बनकर आपको शक्ति देगा सारा देगा और जब आपके पास धन नहीं होगा तो यही प्रेम आपको सयोग देगा इसलिए जीवन में यदि कुछ कमाना है तो केवल प्रेम कमाएं तो केवल प्रेम कमाएं और आप यसी प्रेम के साथ कहीं राधे राधे संसार में नियती बहुत कुछ निश्चत करती है जैसे हर एक बस्तू की सीमा शरीर से जाने वाला जल उसकी सीमा भी नियती निश्चत कर चुकी है कैसे देखिए तब आपने उचित समय पर परिश्रम करके अपना पसीना नहीं भाया तो कुछ समय पश्चात आपको अश्रु अवश्य बहाने क्योंकि सब कुछ यदी भाग्य से मिल भी जाए उसे कर्म से रक्षत करना पड़ता है यदी परिश्रम करती रहोगे तो जो पाया है उसे सहेच कर रिक पाऊगे और जो आप पाना चाहते हैं वो अवश्य पालोगे कि यदी परिश्रम से दूर रहे तो जो पाया है उसे तो खो ही दोगे और जो पाना चाहते हैं उसका तो प्रश्च नहीं नहीं होता तो बहाओगे